सो हेलो दोस्तों, Sai is here back with another interesting and most important video. जी दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किसी भी Realme device को अनब्रिक कैसे करते हैं, चाहे आपका डिवाइस Qualcomm बेस्ड CPU पे हो या फिर MediaTek बेस्ड CPU पे हो। यहाँ पर जो है मैं आपको एक प्रॉपर डिटेल गाइड करने वाला हूँ कि कैसे आप अपने किसी भी Realme device को अनब्रिक कर पाओगे। अगर आपका डिवाइस Realme के लोगो पे अटक गया हो, अगर आपका डिवाइस Realme के लोगो पे चालू बंद हो रहा हो, या फिर आपके डिवाइस में कुछ इस तरह का इंटरफेस आ रहा होगा, जैसे कि यहाँ पे आप पढ़ पा रहे हो your boot I M G recovery I M G has been destroyed वगैरह, कुछ इस तरह का इंटरफेस आ रहा हो, तो इस सारे प्रॉब्लम्स का हल इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। ये सारी प्रॉब्लम्स इस मेथड के थ्रू फिक्स हो जाएंगी। अब आप में से कुछ लोग ये बोलेंगे कि आपने तो अनब्रिक पे इतने सारे वीडियोस बनाए हैं, तो Realme के लिए अलग से क्यों? तो देखो, अब तक जितने भी वीडियोस बनाए हैं अनब्रिक पे, वो सारे डिवाइसेस एक तरफ और हमारे Realme भाव दूसरी तरफ, ठीक है। मतलब उसका, उन सबका जो मेथड था वो अलग था, लेकिन Realme के लिए स्पेशल मेथड अलग है, ठीक है। ये मेथड, ये Realme का मेथड उन डिवाइसेस पे वर्क नहीं करेगा और उन डिवाइसेस का मेथड Realme वर्क नहीं करेगा, टोटली डिफरेंट है। तो इसी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट ये गाइड होने वाला है, स्पेशली Realme device के लिए, इसलिए मैं स्पेशल गाइड बोल रहा हूँ। और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात फिर से रिपीट कर रहा हूँ, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बात जो कि आपको ध्यान में रखनी है, इस मेथड को, इस गाइड को वर्किंग में लाने के लिए आपका डिवाइस फास्ट बूट में बूट होना चाहिए, ठीक है। आपको प्रॉपर वो कॉम्बिनेशन कीज़ को प्रेस करके अपने डिवाइस को फास्ट बूट में लाना होगा। आई रिपीट, आपका डिवाइस में फास्ट बूट मोड वर्किंग होना चाहिए, आपका डिवाइस फास्ट बूट में बूट करना चाहिए, ठीक है। अगर आपका डिवाइस फास्ट बूट में नहीं आ रहा है, अगर डेड है आपका डिवाइस, तो आपका डिवाइस हार्ड ब्रिक है, वो उसके लिए आपका ये गाइड वर्क नहीं करेगा, ठीक है। हाँ, ऐसा चलेगा कि अगर आपका डिवाइस जो है फास्ट बूट में आता है लेकिन कुछ ही सेकेंड रुकता है, फिर चालू बंद हो जाता है, तो उसका फिक्स है, इस वीडियो में ही बताने वाला हूँ उसका फिक्स। लेकिन एक तो बार आपका डिवाइस फास्ट बूट में आ जाना चाहिए, बस आपका डिवाइस फास्ट बूट में आ गया, समझो अनब्रिक हो गया। तो आज मैं एक डिटेल प्रॉपर गाइड देने वाला हूं, तो पूरा वीडियो एंड तक के देखना है। और हाँ, चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना, वहां पर इंपॉर्टेंट फाइल्स और अपडेट्स मैं प्रोवाइड करते रहता हूं। So without any wasting of time let's begin. तो सबसे पहले यहाँ पर आपको कुछ इंपॉर्टेंट फाइल्स की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना क्योंकि यहाँ पर जो वीडियो है वो कुछ ज़्यादा ही टेक्निकल डीपली होने वाला है, तो थोड़ा सा ध्यान देना आप अच्छे से, ठीक है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको जो है अपने फ़ोन का स्टॉक रोम डाउनलोड करना पड़ेगा, फुल स्टॉक रोम, ठीक है। तो कैसे डाउनलोड करोगे, सबसे पहले हमें आ जाना है क्रोम पे।
और यहाँ पर हमें सिंपली सबसे पहले यहाँ पे हमें लिखना पड़ेगा हमारे फ़ोन का नाम। तो मैं लिख देता हूँ Realme XT, ठीक है। तो ऐसे सर्च कर सकते हैं stock ROM for Realme XT और आपके डिवाइस का नाम लिख सकते हो। मैं अपने डिवाइस का नाम लिखा हूँ stock ROM for Realme XT, तो अपना नाम लिखिए स्टॉक रोम फॉर आपके डिवाइस का नाम। देन यहाँ पे अलग अलग वेबसाइट आ जाएंगी। तो हम सबसे पहले ये पहले वेबसाइट पे चले जाते हैं। तो ये है गेट ड्रॉइड टिप्स वाली वेबसाइट। तो यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पे जैसे कि हम नीचे आ चुके हैं तो यहाँ पे डाउनलोड लिंक्स जो है यहाँ पे प्रोवाइड किए गए हैं और वर्जन्स डिफरेंट टाइप के हैं, C eleven, C fourteen, C thirteen. तो इसमें से कौन सा वर्जन का डाउनलोड करना है उसके बारे में आगे बताऊंगा मैं, लेकिन यहाँ पे हम दूसरे दूसरे वेबसाइट चेक कर लेते हैं। तो ये रियलमी फर्मवेयर की ऑफिशियल साइट है, आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे जो हमारा जो फाइल है यहाँ पे अलग-अलग फ़ोन्स के फाइल वगैरह मिल जाएंगी। सिंपली आपको अपना डिवाइस जो है वो सर्च कर लेना है, ठीक है। तो ये इंडियन वर्जन है Realme XT, तो ग्लोबल रहता है, अलग-अलग भी वर्जन्स रहती है, अलग-अलग कंट्रीज़ के भी वर्जन्स देखने को मिल सकती है। तो हमें अपने हिसाब से डाउनलोड करना है जो हमारा कंट्री के हिसाब से, ठीक है। तो यहाँ पर जो है और भी यहाँ पे डिफरेंट टाइप के हमें वर्जन्स दिए गए हैं, ठीक है। ग्लोबल है, उसके बाद जो है अलग-अलग टाइप के रीजन्स के हिसाब से यहाँ पे रोम प्रोवाइड किए गए हैं, ठीक है। EDL mode करके लिखा हुआ है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। ये फुल स्टॉक रोम बोल रहा हूँ मैं, ठीक है। जो फुल स्टॉक रोम रहेगा वो चार जी बी, पाँच जी बी, छः जी बी रह सकता है, ठीक है। और एक अलग फाइल आती है ओजिप, उसको भी डाउनलोड करना पड़ता है, उसके बारे में आगे बताऊंगा। लेकिन पहले इतना ध्यान रखिए कि आपको जो है फुल स्टॉक रोम डाउनलोड करना है अपने डिवाइस का। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे ये हम ओप्पो वाली साइट पे आ चुके हैं। तो यहाँ पे भी वही हमारे रोम के फाइल्स प्रोवाइड किए गए हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हो, ठीक है। बट अलग-अलग तीन साइट आप मैंने आपको बताया, आप तीनों साइट में से कौन सी भी डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे जो मैंने फाइल डाउनलोड किया है ना, आप ध्यान से देखोगे यहाँ पे E X eleven C fourteen है, कौन सा है, सी फोर्टीन। तो मैंने ऑलरेडी फाइल डाउनलोड कर रखी है, आप किसी भी साइट से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। मैंने आपको साइट्स बता दी हैं, सिंपली सर्च कैसे करना है वो भी बता दिया हूँ। और उसके बाद जैसे डाउनलोड करोगे उसके बाद एक्सट्रैक्ट करोगे अपने जिप को, तो जैसे एक्सट्रैक्ट करोगे तो इस तरह की फाइल मिलेगी, ओ एफ पी फॉर्मेट रहेगा इसका, जैसे कि आप देख पा रहे हो एक्सटेंशन इसका ओ एफ पी रहेगा। और ये कुछ दस जी बी की फाइल बन गई। एक्सट्रैक्ट होने से पहले वो कुछ तीन चार जी बी की रहेंगी, एक्सट्रैक्ट होने के बाद कुछ बहुत बड़ी जी बी की फाइल बनेगी, ठीक है। देन उसके बाद आपको इस ओ एफ पी फॉर्मेट को एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद आपको इस तरह के I am ji files मिलेंगी। अब ये डायरेक्टली एक्सट्रैक्ट नहीं होता है ओ एफ पी फाइल, इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बना रखा है मैंने, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस लिंक पे जाके आप देखना कि ओ एफ पी फॉर्मेट वाली फाइल को कैसे एक्सट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। उस वीडियो को देखने के बाद आपको समझेगा कि इस फाइल को कैसे एक्सट्रैक्ट करना है। जैसे कि सबसे पहले हम रोम डाउनलोड करते हैं तो वो कुछ जिप में मिलेगा, फिर उसके बाद उसको एक्सट्रैक्ट करेंगे तो ओ एफ पी फाइल जो कि कुछ दस जी बी की थी वो मिलेगी। उसके बाद उसको वो ओ एफ पी फाइल को एक्सट्रैक्ट करने के लिए मैंने एक नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो दिया हूँ, उस वीडियो को फॉलो करके आपको ठीक है। फिर उसके बाद एक्सट्रैक्ट कर लेना है। जैसे कि आप देख पा रहे हो ये ओ एफ पी फाइल है, दस जी बी की है, उसको एक्सट्रैक्ट करूँगा तो उसमें से I am जीस निकलेंगी। समझ रही बात? पहले क्या था, तीन जी बी की वो चार पाँच जी बी की फ़ाइल थी, उसको मैंने एक्सट्रैक्ट किया, उसमें से मुझे आई ओ एफ पी फाइल मिली। ओ एफ पी फाइल कितने जी बी की थी, दस जी बी की बन गई। फिर उसको मैंने क्या किया, एक्सट्रैक्ट किया। एक्सट्रैक्ट करने के बाद क्या मिले, इस तरह के I am जीस मिले। बट डायरेक्ट एक्सट्रैक्ट होगा क्या पी सी से? नहीं होगा। उसके लिए सेपरेट वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, उस वीडियो को फॉलो करके आपको एक्सट्रैक्ट करने पड़ेगी, ठीक है। फिर उसके बाद इस तरह के I am जीस निकलेंगी उस ओ एफ पी फाइल में से। अब आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे ये फाइल मैंने एक्सट्रैक्ट करने के बाद ये इस तरह की फाइल मिलती है। अब नेक्स्ट स्टेप आपको ए डी बी सेटअप करना पड़ेगा। तो ए डी बी कैसे सेटअप करोगे, इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। जिप एक्सट्रैक्ट करो तो इस तरह का फोल्डर बनेगा, इसके अंदर जाओगे तो ये इस पर डबल क्लिक करते जाओ ये ए डी बी पे। तो उसके बाद यहाँ पे एस नो पूछा जाएगा, वाई लिख के एंटर की दबाते जाना है आपको, वाई लिखो एंटर की दबाओ, फिर इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाओ और फिनिश सेटअप हो जाएगा, ठीक है। और ये सब होने के बाद आपका ए डी बी सेटअप हो चुका है। अब ए डी बी सेटअप होने के बाद क्या होगा, विंडोज़ ओपन करो, यहाँ पे सी ड्राइव के अंदर जाना है, ये ए डी बी फोल्डर बना रहेगा। कहाँ पे बना रहेगा, विंडोज़ सी ड्राइव में। अब ए डी बी फोल्डर को आपको क्या करना है, ओपन करना है। तो यहाँ पे डबल क्लिक करके इसको ओपन करेंगे और याद रखिए ये फोल्डर बनना चाहिए, ठीक है। ए डी बी का सेटअप करोगे ना, मैंने जब ये सेटअप बताया उस सेटअप को करने के बाद यहाँ फोल्डर बन जाता है ये ए डी बी का। अब नेक्स्ट स्टेप, यहाँ पे जो हमने एक्सट्रैक्ट किया था सारे I am जीज जो मिली हमें ओ एफ पी फाइल को एक्सट्रैक्ट करने के बाद जो सारे I am जीज मिली, उस I am जीज को हमें एक एक करके या फिर सारे टिक करके हमें इस ए डी बी फोल्डर के अंदर पेस्ट करनी है। तो मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे हो एक एक I am जी उठा रहा हूँ। अब यहाँ पे ध्यान से देखना, I am जी सी लेनी है हमें, सिर्फ ओनली I am जीज उठानी है यहाँ से। तो डॉट एक्सटेंशन में हमें I am जी लिखा रहेगा, वही उठाना है। तो यहाँ पे देखो डिस्क इमेज फाइल करके लिखा रहेगा आपको, टाइप लिखा है ना, टाइप फाइल टाइप देखो डिस्क इमेज फाइल करके लिखा रहेगा। तो इन सारे फाइल्स को जो है, जो I am ji files हैं, इन सबको यहाँ से कट या फिर कॉपी कर सकते हो आप। तो हमें इन सारे फाइल्स को यहाँ से उठाना है और उन सारे फाइल्स को हमें कॉपी क्या करना है, ए डी बी फोल्डर के अंदर कॉपी करना है, ठीक है। तो ये सारे फाइल्स को हमें ए डी बी फोल्डर के अंदर कॉपी कर लेना है। मैं कट कर देता हूँ तो जल्दी हो जाएगा यहाँ पे पेस्ट। उसके बाद यहाँ पे हम ए डी बी फोल्डर के अंदर पेस्ट कर देंगे। तो ये पेस्ट हो चुकी है सारे I am Gs files. अब उस फोल्डर का काम खत्म हो चुका है। अब आ जाते हैं ए डी बी फोल्डर के अंदर। अब कहाँ पर है हम, ए डी बी फोल्डर के अंदर। क्या किया हमने, यहाँ पर जो हमने स्टॉक रोम डाउनलोड किया था रियलमी का फुल स्टॉक रोम, उसके बाद जो एक्सट्रैक्ट किया था, ठीक है, एक्सट्रैक्ट करने के बाद जो I am ji files मिली थी उन सारे I am ji files को हमने यहाँ पे डाल लिया। ओके, यहाँ तक पीसी का काम खत्म हुआ, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप हमारा ये फ़ोन है, ठीक है। फ़ोन अभी ब्रिक्ड है और ये फास्ट बूट मोड पे भी नहीं है, तो इसको कैसे ले जाओगे? देखो, अगर आपको अपने डिवाइस को फास्ट बूट मोड पे ले जाना है तो सबसे पहले डिवाइस को ऑफ करना होता है। तो ऑफ कैसे करोगे? सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, ऑफ करने के लिए वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन और पावर की तीनों कीज़ को आप अच्छे से प्रेस करोगे तो फिर क्या होगा, आपका डिवाइस होगा बंद। और जैसे ही वहाँ पे स्क्रीन बंद होगी ना, फट से आपको वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन की छोड़ देनी है और सिर्फ वॉल्यूम डाउन की प्रेस करके रखना है। आई रिपीट, ये देखो तीनों कीज़ आपको प्रेस करके रखनी पड़ेंगी, ठीक है। या फिर आप इस तरह से पावर की होल्ड करके रख सकते हो और जैसे ही फ़ोन ऑफ होता है उसके बाद वॉल्यूम डाउन प्रेस करके रख सकते हो, ठीक है। इस तरह से आपको फास्ट बूट मोड आ जाएगा, ठीक है। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, अगर आपका फास्ट बूट मोड नहीं खुल रहा है, ज़बरदस्ती खोलने का तरीका क्या है, तीनों बटन प्रेस कर दो, वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन, तीनों का बटन प्रेस कर दिए। तीनों बटन जैसे ही प्रेस करोगे उसके बाद आपका फ़ोन होगा कुछ सेकंड के लिए बंद। जैसे ही बंद होगा ना, फट से आपको वॉल्यूम अप और पावर की दोनों छोड़ देना है, वॉल्यूम डाउन की नहीं छोड़ना है, ठीक है ना। अब यहाँ पे मैं जो सेकंड मेथड यूज़ कर रहा हूँ तो उससे ही हो जा रहा है। जैसे कि मैं पावर की प्रेस कर रहा हूँ, ऑफ होते ही मैं वॉल्यूम डाउन प्रेस करके रख रहा हूँ और पावर की छोड़ रहा हूँ, तो ये फास्ट बूट में आ रहा है, ठीक है। मैंने फर्स्ट मेथड बताया, दो मेथड बताया फास्ट बूट मोड में घुसने के, तो उस तरीके से आपको घुसना है फास्ट बूट मोड के अंदर। और जैसे आप फास्ट बूट मोड में आओगे तो इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। फिर अपने फ़ोन को कनेक्ट कर लेना है पीसी से। तो मैंने अपने फ़ोन को अभी कनेक्ट कर लिया है पीसी से। अब चलते हैं पीसी के ऊपर। ओके, पीसी के ऊपर हम आ चुके हैं। जैसे कि मैंने बोला, जब भी हमने सेटअप कर लिया था ना, सारे IMGs मैंने एडीबी फोल्डर के अंदर पेस्ट कर दिए थे, तो वहीं पे हम आ चुके हैं। रिपीट, अब यहाँ पे आना है, यहाँ पे आपको CMD लिख के एंटर प्रेस करना है। तो ये मैंने CMD लिखा, एंटर प्रेस किया, तो ये कमांड विंडो खुल गया। अब पहला कमांड क्या करेंगे, हम चेक करेंगे कि हमारा डिवाइस कनेक्ट है कि नहीं। तो कैसे चेक करोगे, फास्ट बूट लिखना है, स्पेस देना है, डिवाइसेस लिखना है, एंटर की प्रेस करना है, ठीक है। उसके बाद ये देखिए फास्ट बूट, ये देखिए यहाँ पे सीरियल नंबर शो हो रहा है, मतलब हमारा फास्ट बूट मोड में फ़ोन कनेक्ट हो चुका है। ओके, अब क्या करना है, फास्ट बूट मोड में आपका डिवाइस कनेक्ट होना चाहिए, ठीक है। कनेक्ट हो चुका है हमारा डिवाइस फास्ट बूट मोड में। नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे, एक एक IMG flash करेंगे, फास्ट बूट फ्लैश बूट, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सरकाएंगे विंडो और इसको यहाँ पे ड्रॉप एंड ड्रैग करेंगे, ठीक है। ड्रॉप एंड, ठीक है, यहाँ पे इसको ड्रैग करके ड्रॉप कर देंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमने बूट IMG आ गया। अब एंटर की प्रेस करेंगे तो वो फ्लैश हो जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एंटर की प्रेस कर देता हूँ, तो यहाँ पे जो है फ्लैश हो जाएगा बूट IMG, ठीक है। आपको समझ गया होगा मैंने कैसे किया, तो जैसे कि आप देख पा रहे हो फ्लैश हो चुका है। फिर से दूसरी IMG flash करके दिखाता हूँ। फिर से कमांड क्या लिखेंगे, फास्ट बूट स्पेस देंगे, जो यहाँ IMG flash करने वाले हैं उस IMG का नाम लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर हमें लिखना पड़ेगा फास्ट बूट, ठीक है। ओके, जस्ट वेट, मेरा कीबोर्ड का थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रहा है तो फट से दब नहीं रही कीज़। ओके, तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो मैं लिख रहा हूँ फास्ट बूट स्पेस दिया, फ्लैश लिखना है, फिर स्पेस देना है और बूट IMG का नाम, सॉरी IMG का नाम जो IMG flash करने वाला है। तो कैच IMG flash करेंगे तो कैच IMG का नाम लिखा, फिर स्पेस दिया और उस कैच IMG को उठा के यहाँ पे ड्रॉप कर दिया, फिर एंटर किया तो वो फ्लैश हो जाता है। अगेन नेक्स्ट IMG भी ऐसे ही फ्लैश करना है, fast boot space flash space, उसके बाद IMG का नाम जो हम यहाँ पे अभी फ्लैश करने वाले हैं, तो ड्राइवर IMG, तो ये रहा ड्राइवर IMG। उसके बाद स्पेस दे के उस ड्राइवर IMG को यहाँ पे ड्रॉप कर दिया, एंटर कर दिया, तो ये देखिए फ्लैश हो जाएगा। ठीक है, कैसा करना है, सिंपल है। कुछ कुछ IMG flash नहीं हो रही है तो उसको छोड़ सकते हो, जैसे कि ये फेल्ड हो गया ड्राइवर IMG, तो उसको स्किप कर दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है अगर कोई IMG failed होता है। मेन IMGs मतलब कौन सी कौन सी, बूट हुआ, रिकवरी हुआ, वेंडर, सिस्टम, ये कुछ और फर्मवेयर, ये कुछ IMGs है जो फ्लैश होनी चाहिए। ठीक है, तो मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ कैसे करना पड़ता है कोई भी IMG flash. सबसे पहले फास्ट बूट लिखने का, फिर स्पेस देने का, फिर फ्लैश देने, फिर फ्लैश लिखने का, फिर से स्पेस देने का, फिर उसके बाद IMG का नाम, जो IMG हम फ्लैश करना चाहते हैं, सिस्टम होगा तो सिस्टम, वेंडर होगा तो वेंडर, IMG का नाम लिखेंगे फॉर एग्जांपल सिस्टम, फिर स्पेस देने का, फिर सिस्टम IMG वहाँ से उठाने का और उसको यहाँ पे ड्रॉप कर देने का कमांड विंडो पे। ठीक है, जो माउस का जो फर्स्ट की होता है ना, उसको प्रेस करके ऐसे वहाँ पे छोड़ना पड़ता है उसको। अब सम आपको तो आता ही होगा, अब ये इतना भी बच्चों जैसा नहीं समझाना पड़ेगा, बट फिर भी बता रहा हूँ आपको। ठीक है, मतलब उस IMG को वहाँ से उठा के यहाँ पे छोड़ना है। उसके बाद एंटर की प्रेस करोगे तो इस तरह से IMGs flash होना स्टार्ट हो जाएगी। इस तरह से हमें सारे IMGs, जितने भी IMGs हमने स्टॉक रोम से लिए थे, जिन IMGs को मैंने उठा के इस ADB folder के अंदर रखा है, सारे के सारे IMGs हमें यहाँ पर एक एक करके फ्लैश करते जाना है। फास्ट बूट ले, फास्ट बूट स्पेस, फिर उसके बाद फ्लैश स्पेस IMG का नाम जो है, जो IMG हम फ्लैश करने वाले हैं, IMG का नाम लिखा, फिर स्पेस देना, वो IMG जिसका नाम लिखा है उस IMG को उठाने का, कमांड विंडो पे डाल देने का, फिर एंटर की प्रेस कर देने का, IMG flash हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से एक एक IMG flash कर लेना है। तो मैं थोड़ा सा वीडियो को फॉरवर्ड कर देता हूँ क्योंकि काफ़ी टाइम लग रहा है, अभी तक इतने IMG flash कर लिए हैं, बाकी के भी इसी तरह से फ्लैश हमें करनी है। ओके, जैसे कि आप देख पा रहे हो सारे IMGs मैंने फ्लैश कर लिए हैं। ठीक है, अब यहाँ पे मेरा डिवाइस अभी भी कनेक्टेड है, जैसे कि आप देख पा रहे हो मैंने फास्ट बूट डिवाइसेस करके लिखा हूँ। तो यहाँ पे मैं फिर से आपको एंटर करके दिखा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हो फास्ट बूट डिवाइसेस, मेरा अभी भी फ़ोन कनेक्टेड है और सारे के सारे IMGs flash हो चुकी हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट स्टेप क्या करना है देखो। अब नेक्स्ट आपको अपने फ़ोन का ओजिप फाइल डाउनलोड करना है। ठीक है, अब मेरी बात ध्यान से सुनना, ये ओजिप फाइल का जो वर्जन होता है, फॉर एग्जांपल मेरे ओजिप फाइल का वर्जन जो था अवेलेबल वो सी फोर्टीन था, मतलब जो साइट पे से हम डाउनलोड करते हैं ना ओजिप फाइल, तो वो ओजिप फाइल से ही वर्जन मैच करना चाहिए हमारा स्टॉक रोम का। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, मैंने तो ओजिप डाउनलोड करके रख लिया हूँ ऑलरेडी, मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने डिवाइस के लिए ओजिप फाइल कैसे डाउनलोड करोगे, लेकिन मैं बताना ये चाह रहा हूँ जो ओजिप फाइल का वर्जन है, फॉर ओजिप फाइल जो अवेलेबल था, मतलब ओजिप फाइल जो इंटरनेट पे अवेलेबल है मेरे लिए, वो है सी फोर्टीन वर्जन। ठीक है, अब ये सी फोर्टीन वर्जन ही होना चाहिए जो पिछले बार मैंने स्टॉक रोम डाउनलोड किया था। वहाँ पे मैंने एक पॉइंट लिखा था OZIP file C fourteen is equal to Full stock ROM O F P file C fourteen. इसका मीनिंग ये है कि ओजिप फाइल जो है वो वही ओजिप फाइल का जो वर्जन है वही वर्जन का हमें स्टॉक रोम डाउनलोड करना था, पहले जो किया था ना वो। और ओजिप फाइल कैसे डाउनलोड कर, आ, मतलब कैसे सर्च करोगे, अभी मैंने आपको करके दिखाया हूँ। सिंपली कुछ नहीं, गूगल पे आके आप रियलमी एक्स टी या फिर अपने डिवाइस का नाम लिखो और आगे लिखो ओजिप फाइल, सर्च करो। उसके बाद ये पहली वेबसाइट पे आ जाऊँगी, ये रियलमी की वेबसाइट है। इस पे आने के बाद आपको अपने मॉडल देख लेना है। तो मेरा है रियलमी एक्स टी, आपका जो होगा वो देखना। देखो यहाँ पे मैंने फिर से रिपीट किया हूँ, OZIP file version C fourteen is equal to full stock ROM O F P file version. मतलब जिस वर्जन का ओजिप फाइल अवेलेबल है उसी वर्जन का आपको स्टॉक रोम डाउनलोड करके फ्लैश करना था, जो हमने पिछली बार फ्लैश किया है एक एक I am जी, फिर से रिपीट किया मैंने, ठीक है। और उसके बाद उस ओजिप फाइल को आपको एस डी कार्ड में डाल के अपने फ़ोन में डाल लेना है। जो अभी ओजिप फाइल डाउनलोड किया उस ओजिप फाइल को आपको अपने एस डी कार्ड में डालना है और वो एस डी कार्ड आपको अपने फ़ोन में डालना है। तो मैंने एस डी कार्ड में डाल लिया हूँ और फ़ोन में एस डी कार्ड डाल लिया हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको रिकवरी मोड पे सिलेक्ट करके पावर की प्रेस करना है। वॉल्यूम डाउन की प्रेस करोगे तो मोड चेंज होते हैं और पावर की प्रेस करोगे तो उस मोड पे हम एंटर होते हैं। तो मैंने वॉल्यूम डाउन की प्रेस करके रिकवरी मोड पे आने दिया, फिर वो पावर की प्रेस किया तो यहाँ पे अभी रिकवरी मोड पे हम आ चुके हैं। और ये है स्टॉक रिकवरी। और इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज पे क्लिक करेंगे, एस डी कार्ड डाला मैंने, एस डी कार्ड पे क्लिक करेंगे, ठीक है। अब वो ओजिप फाइल, ये देखो आर एम एक्स उन्नीस इक्कीस, इस ओजिप फाइल को क्लिक करोगे, अपडेट ओके क्लिक करोगे तो ये अपडेट होना स्टार्ट होगा। मतलब ये ओजिप फाइल इंस्टॉल हो रही है, ठीक है। अब इसको टाइम लगेगा, मैं वीडियो को फॉरवर्ड कर दूंगा, ठीक है। तो रुको थोड़ा सा, मैं बताता हूँ आपको, इसको होने देते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पर रीबूट सिस्टम करके आया है, बट रीबूट नहीं करना है, करोगे तो गड़बड़ हो जाएगा। सिर्फ ओके करो। फिर यहाँ पे हमें वाइप डेटा पे क्लिक करना है, यहाँ पे जो कोड लिखा है उसी कोड को टाइप करना है, ओके। और उसके बाद फॉर्मेट डेटा पे क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद फॉर्मेट डेटा जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा ओके, फिर उसके बाद रीबूट सिस्टम पे क्लिक कर सकते हैं, फ़ोन चालू हो जाएगा। अब मैं बताता हूँ कि फंडा क्या है। मैंने जो बोला था ना ओजी फाइल का वर्जन मैच करना चाहिए स्टॉक रोम के वर्जन से, वो क्यों बोला? क्योंकि यहाँ पे जब आप अपडेट करोगे ना अपने फ़ोन को, आ, मतलब रिकवरी के थ्रू, तब एरर आ जाएगा। मतलब रिकवरी से हम जब ओजी फाइल फ्लैश करेंगे ना तो फेल हो जाएगा, तो वो फेल नहीं होना चाहिए, इसलिए इतना दिमाग लगाना पड़ा हमें। क्या किया हमने, ओजिप का वर्जन जो था, जो अवेलेबल था इंटरनेट पे, उसी वर्जन का हमें स्टॉक रोम डाउनलोड करना है, जो कि ओजिप का वर्जन सी फोर्टीन था, तो स्टॉक रोम भी सी फोर्टीन मैंने डाउनलोड करके फ्लैश किया। इतना करने के बाद फाइनली फ़ोन Unbrick हो जाएगा इस तरह से, ठीक है। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक और शेयर करके ज़रूर जाना। बहुत मेहनत की है इस वीडियो को बनाने के लिए, पूरे फटे तक के मेहनत की है, तो प्लीज़ एक शेयर और एक लाइक बनता है।
और हाँ, वो फिक्स के बारे में मैं बताना भूल गया हूँ, तो अभी मैं बता रहा हूँ, ध्यान से सुनना। जिनका फ़ोन जो है फास्ट बूट में रुकता नहीं है, मतलब कुछ पाँच दस सेकंड रहता है फिर फट से रीबूट हो जाता है, तो उनको क्या करना है, सबसे पहले अपने फ़ोन को कनेक्ट करके रख लेना है। कनेक्ट करना मतलब सिर्फ डेटा केबल अटैच करके रख देना है अपने पीसी से, ठीक है। अटैच कर लिया, देन सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे पीसी में आएंगे, विंडोज़ सी ड्राइव के अंदर एडीबी फोल्डर के अंदर आएंगे, ठीक है। उसके बाद कमांड विंडो ओपन करना है, सीएमडी लिखो, एंटर प्रेस करो यहाँ पर, और कमांड विंडो जैसा ही खुलता है तो यहाँ पर आपको पहला काम क्या करना है, फास्ट बूट लिखना है, फिर स्पेस देना है, फिर फ्लैश लिखना है, फिर स्पेस देना है और बूट लिखना है और बूट आईएमजी को ड्रैग एंड ड्रॉप करना है, ठीक है। मैं देखो बूट लिख दिया, उसके बाद स्पेस दिया, उसके बाद ये बूट आईएमजी इसको मैं उठाऊंगा और यहाँ पे छोड़ दूंगा, तो ये देखिए हो चुका है। उसके बाद क्या करना है, एंटर प्रेस कर देना है। लेकिन ध्यान से देखो मैंने एंटर प्रेस किया है बट फ़ोन अभी भी कनेक्टेड नहीं है, वेटिंग फॉर एनी डिवाइस, ठीक है। मतलब फ़ोन फास्ट बूट में कनेक्ट ही नहीं है ना, तो फ्लैश नहीं होगा, बट हमें एंटर करके करके रख देना है। और उसके बाद क्या करेंगे, तीनों की प्रेस करके रखना है, power, volume up, volume down, तीनों की प्रेस करके रखना है। और जैसे ही स्क्रीन बंद होगी वैसे ही वॉल्यूम अप और पावर की छोड़ना है, बट वॉल्यूम डाउन नहीं छोड़ना है। आई रिपीट, वॉल्यूम डाउन नहीं छोड़ना है। देखो मैंने नहीं छोड़ा, और जैसे देख पा रहे हो फास्ट बूट में आया फ़ोन, जैसे ही फट से वहाँ पे बूट आईएमजी फ्लैश हो जाता है। तो ये ट्रिक है जिनका फ़ोन फास्ट बूट में नहीं टिकता है, नहीं रुकता है, फट से वहाँ पर आपका बूट आईएमजी जैसे ही फ्लैश हो जाता है और उसके बाद आपका फास्ट बूट मोड नहीं उड़ेगा। एक बार फास्ट बूट आईएमजी फ्लैश हो गया डिवाइस में तो फास्ट बूट मोड नहीं उड़ता है, समझिए ना बात। मतलब हम क्या कर रहे हैं, पहले ही पहले ही चकमा दे दे रहे हैं हम उसको, रीबूट होने से पहले ही उसके, मतलब कहने का मतलब सिंपल सा बात यह है कि रियलमी भाई हमारी मारे उससे पहले ही हम रियलमी भाई की मार देते हैं, समझ रहे हो ना आप। तो यहाँ पर वो बूट होने से पहले ही हमने बूट आईएमजी उसके अंदर घुसेड़ दी, तो वहाँ पर वो बार बार रिबूट नहीं होगा, फास्ट बूट में आके रुक जाएगा, सिंपल सी बात। और जैसे ही बूट आईएमजी फ्लैश करोगे उसके बाद रिकवरी आईएमजी भी इसी तरह से आपको फ्लैश कर लेना है, ठीक है। पहला क्या फ्लैश करोगे, पहले बूट आईएमजी फ्लैश करना, फिर रिकवरी आईएमजी फ्लैश करना, फिर धीरे धीरे एक एक आईएमजी आप सारे फ्लैश करते जा सकते हो। बट मोस्ट इंपॉर्टेंट, पहले सिर्फ बूट आईएमजी फ्लैश करना है अगर इस तरह का प्रॉब्लम आपके केस में आता है तो, ठीक है। मैंने बूट आईएमजी फ्लैश किया और ये अभी रिकवरी आईएमजी भी फ्लैश कर लेता हूँ। स्पेलिंग थोड़ी सी गलत हुई थी इसलिए वो फेल्ड हुआ था, अब देखो फ्लैश हो जाएगा रिकवरी, देखो इस तरह से। तो यही था पूरा सब कुछ, पूरा आपका फिक्स भी हो गया इसी वीडियो में। तो प्लीज़ एक लाइक और एक शेयर बनता है। चलो बाय अभी।